नमस्कार दोस्तों मैं हूँ प्रसान सिंग और आप देख रहे हैं Take A to Z दोस्तों हमने देखा कि मोटो ने हाल ही में G5 प्लस और G5 को लांच किया और खासकर G5 प्लस काफी सफल हुए अपने सेग्मेंट में हलां कि pricing इस बार थोड़ी सी high मानी जा रही है उसकी लेकिन फिर भी camera उसका जो है उस price range में best है और अभी Moto के कई नए phones की ख़बर आ रही है और ये कहा जा रहा है कि कई नए line-up वो ला सकता है और इसमें एक है C line-up जो की वो lower end budget segment के लिए लाने वाला है और lower end से मतलब जो lowest end होता है smartphone का यानि की करीब 5000 से 7000 या 8000 बीच में तो इसमें दो phones अभी leak हुए है Moto C और Moto C Plus और इन दोनों की जो है render image leak होई है YouTube पे एक वीडियो उसका आया था मैं link दे दूँगा आपको आप देख सकते हैं वो वीडियो जाके और Moto C की जहां तक बात है इसमें माना जा रहा है कि हो सकता है केवल 3G phone हो इसमें 4G ना आए और हो सकता है इसका processor जो हो 32 bit हो और इसमें 1.3 GHz का media tech का processor आने वाला है 1 GB RAM और 8 GB की internal memory हो सकती है 5 इंच का display होगा और इसकी जो reaction होगी वो FWVGA होगी यानि की 854 x 480 pixels और 5 MP back camera होगा जबकि 2 MP front camera हो सकता है और इसकी specification बहुत ज्यादा low end दिख रही है इसमें सिर्फ बताया जा रहा है कि 3G हो सकता है 4G नहीं आएगा और 32 bit processor ही हो सकता है इसमें केवल तो ये काफी पुरानी specifications है और हो सकता है कि ये phone 4.5 या 5000 में आए और जहां तक C plus की बात है इसकी specifications कुछ अच्छी दिख रही है और इसमें हालंक processor तो बहुत ही बेकार दिख रहा है ये रहेगा 64 bit लेकिन 1.1 GHz का media tech का processor है और इसके अलावा RAM की बात करें तो 2 GB RAM, 16 GB internal memories में मिलती है और 5 inch का 720p HD display हो सकता है 8 MP का back camera, 2 MP का front camera और इसमें आपको 4G मिलेगा तो ये phone जहां तक हो सकता है करीब 7000 के range में आजाए या कर सकते हैं आप 6000-6500 के range में क्योंकि 8000 के करीब उसका E line अप आ जाता है E3 और अभी E4 आने वाला है तो ये सब इसकी specifications हैं और इसके अलावा दोनों phones में removable battery मिल सकती है आपको यानि कि उसकी battery आप निकाल सकते हैं खुद ही तो ये Moto C और C Plus के leaks की ख़बर थी और ये काफी low end budget phones होने वाले हैं ऐसा बताया जा रहा है जैसक मैंने बताया कि ये 4500-6500 के range में दोनों phone हो सकते हैं तो उमीद है ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो आप इस वीडियो को like जरूर कीजिएगा और इसे share भी कीजिएगा ताकि ये जनकारी और लोगों तक भी पहुंचे और इसके अलावा आप हमारे चैनल को subscribe जरूर कीजिएगा और इस तरह के latest videos breaking news जो take world की है आपको लगातार मिलती रहती है हमारे चैनल पे और ये वीडियो मैं लगातार बनाता रहता हूँ आप subscribe करेंगे हमारे चैनल को तो आपको ये जनकारी है जल्दी से मिल जाएंगी जो मैं नए video बनाँगी उनकी जनकारी मिल जाएगी आपको तो आप subscribe जरूर कर लीजिएगा हमारे चैनल को और उमीद करता हूँ हम मिलेंगे ऐसे है किसी आने वीडियो में तब तक के लिए नमस्कार और इस वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद